नमस्कार, Hindi Animation Tutorial में Autodesk Maya Tutorials Part 30 का स्वागत है। तो दोस्तों, मैं कल रात से इस Photoshop फाइल पे काम कर रहा था और मैंने कुछ इस तरह से टेक्सचर का निर्माण किया है। ठीक है दोस्तों, तो आज के ट्यूटोरियल का विषय है Photoshop में क्रिएट किए गए टेक्सचर को maya में ऑब्जेक्ट पे असाइन करना। इन यूवी लाइंस को गाइडलाइन समझकर हमने बाथ टब को यहाँ पे पेंट कर लिया है, जिसमें ड्रेन होल और बाथ टब के कॉर्नर पे थोड़ी सी डर्ट पेंट की गई है। हमें maya में इंपोर्ट करने से पहले इसकी यूवी मैप लेयर हाइड करनी होगी, हमेशा याद रखना। अब मैं फाइल मेनू में से इस इमेज को सेव एज कर रहा हूँ। मैं इसका नाम रख रहा हूँ tub underscore colour map dot T I F F और सेव करते वक्त लेयर को ऑन रख रहा हूँ ताकि ज़रूरत पड़ने पे हम इसे यहाँ पे आके एडिट कर सके। अब टी I F F option में बाकी सारी चीज़ें डिफ़ॉल्ट रखनी है और इन्हें ओके करना है। अभी हम maya सॉफ्टवेयर में से हमने लास्ट ट्यूटोरियल में क्रिएट किया हुआ P S underscore tube two dot M B file open करते हैं। आप चाहे तो इस फाइल को नीचे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हो। हमें इसे ओपन करना है। ठीक है, तो हमें यहाँ पे चेकर मैप्स अच्छे से प्लेस हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अभी हम विंडोज मेनू से रेंडरिंग एडिटर में से हाइपरशेड ऑप्शन ओपन करते हैं। रेंडरिंग एडिटर हाइपरशेड, इसे लोड होने के लिए थोड़ा समय लग सकता है। ठीक है, तो इस तरह से आगे बढ़ते हुए इस चेकर पैटर्न को हमने क्रिएट किए हुए टेक्सचर के साथ रिप्लेस करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मुझे आ, इसका कनेक्शन ब्रेक करना होगा। तो मैं कलर पे राइट क्लिक कर ब्रेक कनेक्शन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद हमें चेकर बॉक्स पे क्लिक कर फाइल टैब को सिलेक्ट करना है। उसके पश्चात एट्रीब्यूट एडिटर में इस फोल्डर आइकॉन पे क्लिक कर हमने डेस्कटॉप में सेव किया हुआ इमेज जिसका नाम है tube underscore colour map dot T I F F, इसे ओपन करना है। ऐसा करते ही हम थ्री डी ऑब्जेक्ट पे Photoshop में क्रिएट किया हुआ टेक्सचर देख पाएंगे। अभी हमने इसे बारीकी से चेक करना है। अगर कुछ फेर बदलाव करने हैं तो अभी भी हम Photoshop में इसे कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि इस टब ड्रेनेज का शेप कुछ अजीब तरीके से यहाँ पे आ चुका है। मेरे ख्याल से हमने इस ड्रेन होल को काफी आगे प्लेस कर लिया है, तो थोड़ा हम इसे पीछे की तरफ प्लेस करते हैं। इसके लिए हमें वापस Photoshop में जाना होगा। तो मैं यहाँ से Photoshop ओपन करता हूँ। इसके साथ ही यूवी गाइडलाइन वाले लेयर को भी विजिबल कर लेता हूँ। अब जो हमने ड्रेन होल के लिए अलग सा लेयर बनाया था उस लेयर को सिलेक्ट कर उसे मैं पीछे की तरफ मूव कर ले रहा हूँ। इसके लिए हमने इस लेयर को सिलेक्ट कर कीबोर्ड के अपर एरो को प्रेस एंड होल्ड कर रखा है। अभी मैं इसकी साइज थोड़ी छोटी कर ले रहा हूँ। ठीक है, इसे इस साइज में सेट कर देखते हैं। यूवी मैप की लेयर हाइड करें।
फाइल को सेव करें कंट्रोल एस के मदद से और फिर maya में से अपने ऑब्जेक्ट की हिस्ट्री डिलीट करें। Edit, delete all type, history. इसके बाद एट्रीब्यूट एडिटर में से टब टैब के कलर आइकॉन के सामने वाले एरो पे क्लिक कर इमेज को रीलोड करें। ये ड्रेन होल थोड़ा ओवल लग रहा है, अंडाकार, तो ये चलेगा नहीं। वापस हमें Photoshop में से इसे एडिट करना होगा। तो Photoshop में मैं इस ड्रेन लेयर को सिलेक्ट कर हॉरिजॉन्टली स्केल कर लेता हूँ, शायद इससे काम बने। और जैसे मैं इसे हॉरिजॉन्टली हमें थोड़ा जूम करके कर लेते हैं, मतलब क्लियर हो जाएगा। ओके, इसे सेव करते हैं कंट्रोल एस और यहाँ पे रीलोड करते हैं maya में। ओके, ये शेप तो सर्कल में दिख रहा है, लेकिन इसका आकार मतलब इसका साइज थोड़ा छोटा करना होगा। तो वापस मैं Photoshop में आके वही लेयर को कीबोर्ड पे शिफ्ट की दबा के थोड़ा उसका साइज प्रोपोर्शनली छोटा कर रहा हूँ और फिर कंट्रोल एस और maya में आके वापस यहाँ पे रीलोड। ठीक है, तो इस प्रकार से साइज काफ़ी छोटा हो गया है, थोड़ा इसे बड़ा कर देते हैं। ट्रेन लेयर को सिलेक्ट करें, कीबोर्ड पे शिफ्ट की प्रेस एंड होल्ड कर इसे स्केल करें और फिर reload, sorry control S, control S करना मत भूलिएगा, कंट्रोल एस रीलोड। अभी ये सही लग रहा है, ये थोड़ा रियलिस्टिक लग रहा है। तो इस प्रकार से हम रियल टाइम Photoshop और maya में अपना ट्वीकिंग कर टेक्सचर को करेक्ट कर सकते हैं। तो ये छोटा सा मैं यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन देना चाहता था आपको। तो ये ट्यूटोरियल यहाँ पे समाप्त होती है। अब नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम ट्रांसपेरेंसी, प्लास्टिक और ग्लास जैसी चीज़ों को maya में किस तरह क्रिएट कर सकते हैं उसके बारे में जान लेंगे।
इनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में विस्तार से जान लेंगे, लेकिन इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। Hindi Animation Tutorial के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।